तो आइए जो है तो हम लोग देखिए लेते हैं क्वेश्चन क्या है, नीट का है। तो नीट का देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सबसे ज़्यादा नीट में जो है ऑप्टिक रे ऑप्टिक्स से आया हुआ है। देखिए रे ऑप्टिक्स का ढेर सारा क्वेश्चन है, तो चलिए हम लोग लगातार करें, तो जिसमें से टू क्वेश्चन हम लोग कर लिए। तो ये क्वेश्चन नंबर हमारा थर्ड है। क्वेश्चन क्या है आप लोग पढ़ते हैं और आप स्क्रीन पे आपके आ गया, तो पढ़िएगा क्या है। Two similar thin convex lens आप फोकल लेंथ कितना एफ ईच है। क्या बोला है, two similar thin convex lens है, आप फोकल लेंथ कितना एफ ईच है, are kept coaxially in contact with each other, मतलब एक दूसरे को जो है एक साथ जोड़ा गया है और ईच का जो है हमारा फोकल लेंथ एफ है, such that the focal length of the combination is F one. जब जोड़ेंगे तो उसका फोकल लेंथ क्या मान लिया है, F one. When the space between the lens is filled with glycerine, अगर उसके बीच में जो भी जगह बचता है अगर उसमें हम ग्लिसरीन डाल दें जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना दिया है 1.5, the equivalent focal length F two, तब इक्विवेलेंट फोकल लेंथ कितना हो जाएगा एफ टू होगा। तो क्या है, the ratio F one upon F two का रेशियो बनाना है, बताना है, ठीक है। तो आया समझ में। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, देखिएगा ये क्वेश्चन आया है आपके 2019 में, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग जो है नीट का जो है वन बाय वन करके चैप्टर का कर रहे हैं, तो हम लोग ने पीछे का कर लिया है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का भी कर लिया है क्वेश्चन। अब हम लोग रे ऑप्टिक्स का कर रहे हैं क्वेश्चन, और इस रे ऑप्टिक्स अगर आप देखेंगे तो बहुत ढेर सारे क्वेश्चन, लगभग पाँच या छः क्वेश्चन चैप्टर में पूछे, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट बोल सकते हैं। इतना ज़्यादा चैप्टर से क्वेश्चन पूछना मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट ही मानेंगे। तो हम लोग रे ऑप्टिक्स से क्वेश्चन करते हैं, तो टू क्वेश्चन पहले करा दिया, तो आगे हम लोग थ्री क्वेश्चन लेते हैं। तो देखिएगा क्वेश्चन में सबसे पहले आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन आ चुका है, तो आपको जो है क्वेश्चन को पढ़ के समझिएगा क्या है। तो देखिए सबसे पहले क्या क्वेश्चन बोला है कि दो जो है कॉन्वेक्स लेंस है, अगर उनको हम लोग ऐसे टच करके रख देंगे, ठीक है, ऐसे करके, ठीक है, और दोनों का जो फोकल लेंथ है सेम है। तो अगर बात करते हैं हम लोग क्या है दोनों का, और बाद में क्या कर दिया इसको यहाँ पे, बाद में इसी के अंदर यहाँ पे जो जगह बचा है ना उसने क्या डाल दिया, ग्लिसरीन डाल दिया, तो इस टाइप का बन गया। तो जब ग्लिसरीन नहीं है तो one upon F one equal to हमारा जो फार्मूला होगा वन अपान एफ प्लस कितना हो जाएगा वन अपान एफ, क्योंकि दोनों का फोकल लेंथ क्या है सेम है। तो जो टोटल फोकल लेंथ आएगी विदाउट ग्लिसरीन मतलब एयर में है तो टू अपान एफ हो जाएगा, तो एफ वन की जो वैल्यू होगी एफ अपान टू हो जाएगी, ठीक है।
जब हम क्या करेंगे, इसमें ग्लिसरीन डाल देंगे। क्या डाल देंगे, इसके बीच में जब ग्लिसरीन रख देंगे ना तो हमारा बोला तब फोकल लेंथ कितना होगा, एफ टू होगा। तो इसलिए हम one upon F two equal to लेंगे, तो one upon F one plus one upon F one तो रहेगा ही, और यहाँ जो ग्लिसरीन है ना वो हमारा कैसा काम करेगा, तो कॉनकेव जैसा काम करेगा, उसका फोकल लेंथ कितना हो जाएगा, वन अपान एफ, उसका भी फोकल लेंथ हो जाएगा। इसके बीच में डालने से ग्लिसरीन के फोकल लेंथ कैसा काम करेगा, वन अपान एफ, तो उसका जो हाफ हो जाएगा, मतलब एक तरह से जो टोटल हमारा फोकल लेंथ आया है एफ बाई टू है, ठीक है। जो टोटल लेंथ, जो हमारा कह सकते हैं जो फोकल लेंथ हमारा क्या है, इसका एफ बाई एफ है, तो अब क्या होगा, ये ग्लिसरीन डालने से उसका जो हाफ हो जाएगा, हाफ का मतलब ये हमारा हो गया वन अपान एफ, और ये कट गया तो हमारा कितना हो गया, वन अपान एफ हो गया। तो फोकल लेंथ जो ग्लिसरीन डालने पे मिला वो कितना मिल गया, तो एफ मिल गया, ठीक है। ये सेकंड इक्वेशन। अब इसमें पूछा है रेशियो का बताना है, तो F one upon F two का जब रेशियो आप निकालेंगे तो एफ वन की वैल्यू एफ अपान टू है, और इसकी एफ जब कटेगा तो आएगा वन अपान टू, मतलब हमारा हो गया वन रेशियो क्या होगा, वन रेशियो टू। तो आप ऑप्शन अब देख लीजिए, क्योंकि ऑप्शन आपके सामने है, तो ऑप्शन हम लोग देखते हैं। तो ऑप्शन मेरा कौन सा है, क्वेश्चन नंबर है, तो ऑप्शन आपका मिल गया कौन सा है, तो आपने देखा वन रेशियो टू का मतलब ऑप्शन आपका सेकंड है, तो आपने देखा ऑप्शन सेकंड आपका वन रेशियो टू वाला ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। तो देखिए आपको आसानी से कोई दिक्कत नहीं, समझ में भी आ गया। सबसे पहले देखिए दिख रहा है ना, तो यहाँ जहाँ लाइट है मैं उसको थोड़ा सा सर्किल करता हूँ, फिर उसको छोड़ता हूँ जगह। तो देखिए यहाँ पे मैंने चलिए सर्किल कर दिया, इसको मैंने छोड़ दिया, ठीक है। तो फिर से मैं क्या करता हूँ, F equal to one upon F two equal to कितना हो जाएगा, जब इसको ग्लिसरीन में डालेंगे तब कैसा होगा, तो ये हो जाएगा one upon F plus one upon F, ये दोनों का हमारा क्या है, लेंस का हो गया। और जब ग्लिसरीन डालेंगे तो वन अपान एफ उसका आधा और हो जाएगा, तो ये जब कटेगा तो ये वन अपान एफ होगा, तो एफ टू का जो वैल्यू आएगा ग्लिसरीन के बाद, तो ये कितना हो जाएगा, ये हमारा हो गया एफ हो जाएगा। तो एफ वन और एफ टू का जब रेशियो निकालेंगे तो एफ बाई टू हो गया, और यहाँ एफ होगा कट के कितना आ गया, वन रेशियो टू आ गया। तो ऑप्शन बी हमारा क्या है, वन रेशियो टू, यही हमारा आंसर हो गया, ठीक है ना। तो आप लोग ध्यान से देख ले, तो इस तरीके से देखिए कुछ भी नहीं है, क्वेश्चन कितना सिंपल है, बस आप समझने की बात है, थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाते हैं तो क्वेश्चन ईजिली कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं जो नया है, ठीक है ना। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, तो आपको समझ में आया कि नहीं देख लीजिए। जहाँ लाइटिंग मैंने वहाँ पर जगह जो है छोड़ दिया है, तो कोई दिक्कत नहीं है ना, आप लोग देख लीजिए। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है।
तो देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, तो आप लोग स्क्रीन पे देखिएगा। देखिए ये 2000 हमारा कब आया है, तो 2019 में आया है। और अगला क्वेश्चन जो है नीट का वो 2022 में आया हुआ है। क्या है, a biconvex lens has radii of curvature 20 centimetre each. मतलब क्या है, कोई बाई कन्वेक्स लेंस है और उसका रेडियाई कितना है हमारा, मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है, 20 सेंटीमीटर दे रखा है, ठीक है ना। आगे बोला है each if the refractive index of the material of the lens कितना है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मटेरियल का कितना है, 1.5 है। The power of the lens कितना होगा, ऑप्शन है plus two D, plus twenty D, plus five D, infinity. ये 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है। क्या क्या दे रखा है देख लीजिए। अब बाई कन्वेक्स लेंस है, रेडियाई 20 है और मटेरियल का रिफ्रैक्टिव 1.5 है, ठीक है ना। और कैसा बाई कन्वेक्स लेंस है। तो देखिए अगर हम लोग सोल्यूशन की बात करते हैं, देखिएगा ध्यान से। सबसे पहले हम लोग जानते हैं तो इसमें जो फार्मूला लगेगा वो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के लिए फोकल लेंथ का फार्मूला लगेगा। अगर हम फार्मूले की बात करते हैं तो हमारा जो फार्मूला लगेगा, यहाँ पे हमने ये मान के चलिए कि यहाँ पे हमारा, अ, एक तरह से लाइट पड़ रही तो हमने उसको सर्कल कर दिया, वहाँ नहीं लिखना है, ठीक है। अब देखिए तो जो फार्मूला हमारा वन अपान एफ होता है वो म्यू माइनस वन होता है, और यहाँ पर होता है कितना, one upon R one minus one upon, यहाँ पे ये प्लस हो जाता है ना, one upon R one minus one upon R two. ये formula one upon F equal to mu minus one, one upon R minus one upon R two. तो देखिएगा हमारा ये रेडियाई सेम है। अब इसमें हमारे पास देखिए म्यू की वैल्यू हमारे कितनी दे रखा है, 1.5, और आर वन की वैल्यू भी 20 सेंटीमीटर है, और एक मिनट, आर वन की वैल्यू 20 सेंटीमीटर दे रखा है और are to की वैल्यू माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर है। जब दो रेडिया एक साथ दिया होता है ना, इसका मतलब एक प्लस लेना है दूसरा निगेटिव लेना है। अब क्या करिए, इसी फार्मूले में आप वैल्यू रखेंगे तो यहाँ पे हमारा वैल्यू कितना 1.5 और माइनस वन, और यहाँ हो गया वन अपान कितना हो गया ट्वेंटी, और दूसरे में प्लस हो जाएगा वन अपान माइनस रखेंगे प्लस ट्वेंटी हो जाएगा, ठीक है। इसको अभी सॉल्व करेंगे अगर आप तो आपका हो जाएगा, इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे 0.5 आ गया, और यहाँ पे जब करेंगे तो टू अपान कितना हो गया ट्वेंटी हो गया, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। अब आगे हम क्या करते हैं, one upon F equal to, अगर इसको हम टू इंटू फाइव कर दें तो यहाँ से पॉइंट जब हटाएंगे तो एक जीरो यहाँ पे बढ़ जाएगा, मतलब बोले तो ये 200 बन जाएगा। और यहाँ फाइव टू या टेन हो गया, टेन का एक जीरो काट देंगे तो कितना ट्वेंटी, तो फोकल लेंथ जो आ गया ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गया। इसी ट्वेंटी को हम लोग सकते हैं जीरो पॉइंट टू जीरो मीटर भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो इतना देखिए फोकल लेंथ आ चुका है, जिसकी वैल्यू कितनी हमारी फोकल लेंथ की है, तो एफ इक्वल टू ट्वेंटी सेंटीमीटर। कैसे, तो देखिए सबसे पहले क्या दिया है, बोला है रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है, ईच है, जिसकी वैल्यू ट्वेंटी सेंटीमीटर है, और जो मटेरियल यूज किया उसका रिफ्रैक्टिव वन पॉइंट फाइव है। तो पूछा है पावर क्या होगा, तो सबसे पहले हम लोग फोकल लेंथ से फोकल लेंथ निकाल लेंगे इस फॉर्मूले से, और जैसे फोकल लेंथ निकाले हमारा फोकल लेंथ आ गया ट्वेंटी सेंटीमीटर, मतलब जीरो पॉइंट टू जीरो क्या है, जीरो पॉइंट टू जीरो मीटर आ गया। अब देखिए हम लोग जानते हैं फार्मूला कि P इक्वल होता है वन अपान एफ, वो भी मीटर में, अगर ऐसे लिखते हैं तो मीटर बोलते हैं। तो P इक्वल टू अगर हंड्रेड ऊपर कर देंगे और ट्वेंटी नीचे कर देंगे तो ये सेंटीमीटर में हो गया, इससे इससे काट देंगे तो P इक्वल कितना हो गया, फाइव डायोप्टर। अब आप देखिए आपका कौन सा ऑप्शन सही है, तो फाइव डायोप्टर हम लोग की वैल्यू आ गई। अगर प्लस कहेंगे तो ये प्लस ही आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब ऑप्शन में देख लेते हैं क्या क्या हमारा ऑप्शन दे रखा है। तो ऑप्शन में हमने देखा कि हमारा ऑप्शन है plus two D plus twenty plus five, तो हम लोग का सी ऑप्शन सही है। तो सी ऑप्शन इक्वल कितना है, प्लस फाइव डी, ये प्लस फाइव डी आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा है, तो हमने देखा ऑप्शन सी हमारा चारों में से सही हो गया। तो आपने क्या करना, देखिए कुछ नहीं, एकदम सिंपल क्वेश्चन है। तो अगर आप इस तरीके से अगर लगातार क्वेश्चन लगाते रहेंगे है चैप्टर से, ठीक है, आप अगर कंटिन्यू चैप्टर्स लगाते रहेंगे और जब भी चैप्टर पढ़िए उसी समय लगा लेंगे तो आपकी बहुत अच्छी सी प्रिपरेशन हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं, नो डाउट। आप जो है जल्दी से ही क्या करेंगे, बिना टाइम लॉस किए ही क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे और अच्छे नंबर गेन कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए हमारी शुभकामनाएँ भी है आपके साथ। तो देखिए क्या करना, सबसे पहले क्वेश्चन में बोला था कि जो है रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है रेडियाई सेम है और ये हमारा ये हो गया, इसको हम लोग इस फॉर्मूले में रखे, फोकल लेंथ फाइंड कर लिया, ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गया। और पावर का फार्मूला हम लोग जानते हैं वन अपान एफ मीटर होता है, सेंटीमीटर के लिए हंड्रेड अपान ट्वेंटी करेंगे, काट देंगे, फाइव डायोप्टर प्लस में आ गया, क्योंकि कॉन्वेक्स था तो कॉन्वेक्स का जो वैल्यू आता है वो प्लस में आता है। तो यहाँ पे हमने देखा हमारा प्लस में आंसर आ गया, ठीक है ना। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा तब तक। तो आइए देखिएगा, देखिए आपके सामने क्वेश्चन आ गया है थर्ड, और जो ये क्वेश्चन है वो नीट के 2019 का क्वेश्चन है। तो आइए हम लोग क्वेश्चन को पहले साथ में रीड कर लेते हैं, फिर ऑप्शन की बात करते हैं। देखिए इसमें डायरेक्टली ऑप्शन ही है। ऑप्शन क्या है, बोला है pick the wrong answer in Context with rainbow, मतलब रेनबो के लिए ये चार कंडीशन दिया है, इसमें से बताना है कौन सा रॉन्ग ऑप्शन है। ठीक है, बोला क्या है, when light ray undergo to I internal refraction in a water droplet a secondary rainbow is form. बोला है when light ray undergo to internal refraction in a water droplet, क्या है, वाटर ड्रॉपलेट में जब लाइट क्या होगा इंटर करता है तो इंटरनल रिफ्लेक्शन जब होगा तो सेकेंडरी रेनबो इस फॉर्म होता है। तो ये सही है, कोई दिक्कत नहीं, सेकेंडरी रेनबो फॉर्म करेगा। The order of colour is reverse in secondary rainbow, बोला ऑर्डर ऑफ कलर जो होगा वो रिवर्स हो जाएगा सेकेंडरी जो है रेनबो में, ऑर्डर ऑफ कलर भी क्या होगा रिवर्स हो जाएगा, ये भी सही है। An observer can see a rainbow when his front is toward the sun. अब आप ये बताइए, an observer can seen rainbow को कभी सन की तरफ आपसे बनने देता है? कभी नहीं बनने देगा। तो और अगला देखिए, rainbow is combined effect of dispersion, refraction and reflection of sunlight. तो इसका मतलब है ये चौथा वाला भी सही है, डी वाला, कि रेनबो में कंबाइंड इफेक्ट देता है, डिस्पर्सन भी होता है, रिफ्लेक्शन होता है, रिफ्लेक्शन भी होता है। पर ये सी वाला जो ऑप्शन है हमारा, यही वाला क्या होगा, सी वाला ऑप्शन हमारा गलत होगा। ठीक है ना, जो सी, इसको हम लोग जो है इरेज नहीं करना है क्योंकि यहाँ पे हम लोग को लिखना ही नहीं है यहाँ पे इतने दूर तक। ठीक है ना, तो देखिएगा जो सी ऑप्शन है वो हमारा क्या है, रॉन्ग होगा। क्यों ऐसे, अब आप समझिएगा, अगर हम लोग ये कहते हैं यहाँ पे हमने सन ले लिया, जैसे यहाँ आप मान लिए ये हमारा सन है, ठीक है, यहाँ सन है, जब सन की लाइट जो है, मान लीजिए ये सन की लाइट ऐसे पड़ेगी, जब ये सन की लाइट हमारे किसी चीज़ पे पड़ती है तो रेनबो किधर बनता है, इस साइड बनेगा। मतलब ऐसे कह सकते हैं अगर सन हमारा ईस्ट में है तो रेनबो किधर बनेगा आप बताइए, वेस्ट में बनेगा ना, क्योंकि रेनबो किसकी वजह से बनता है, लाइट की वजह से बनता है ना। तो जब लाइट पड़ेगा तो उसकी अपोजिट में रेनबो बनेगा, तो ये हमारा क्या होगा, ये अपोजिट हो गया। ये अगर ये ईस्ट है तो ये वाला वेस्ट होगा ना, ये वेस्ट होगा। तो इसका मतलब है रेन। अब देखिए सी वाला ऑप्शन क्या बोलता है, सी वाला ऑप्शन है an observer can see rainbow when his front is toward the sun, जब उसका फेस सन की तरफ है। तो नहीं भैया, इसका मतलब ये ऑप्शन हमारा सी वाला ही रॉन्ग है। क्यों? क्योंकि जब रेनबो अगर हम सन की तरफ देखेंगे तो रेनबो हमें दिखेगा नहीं कि सन की तरफ रेनबो नहीं बनता, सन के अपोजिट रेनबो बनता है। तो आपका ऑप्शन गलत कौन सा होगा, सी वाला, क्योंकि सन के अपोजिट रेनबो बनेगा न कि सन की तरफ। तो अगर हमारा फेस सन की तरफ है तो रेनबो सन की तरफ नहीं बन रहा है, क्योंकि रेनबो तो हमारे क्या होगा, बैक साइड बनेगा। अगर हमारा फेस सन की तरफ है तो रेनबो क्या बनेगा, हमारे बैक साइड पे बनेगा, ठीक है। तो यही क्वेश्चन है। या तो कहेंगे अगर सन ईस्ट में है तो रेनबो किधर बनेगा, वेस्ट में बनेगा। अगर वेस्ट में सन है तो रेनबो ईस्ट में बनेगा, ये कंडीशन बनती है, ठीक है। तो सी ऑप्शन हमारा क्या है, रॉन्ग है हमारा, ठीक है। इसमें आप जर, क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन रॉन्ग होगा। ओके, तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, तो ध्यान से हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है। तो आइए हम लोग इसको इरेज करते हैं और क्वेश्चन नेक्स्ट ले लेते हैं, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग ध्यान से चलिए, आपके स्क्रीन पे आ गया है तो आप देखिएगा क्वेश्चन हमारा क्या है, हम आपके साथ साथ पढ़ते हैं। क्वेश्चन है, if the critical angle for a total internal refraction from a medium to vacuum is 45 degree. क्या बोला है कि if the critical angle for a total internal refraction, और critical angle total internal refraction from a medium to vacuum is कितना दिया है, मीडियम से वैक्यूम में जब निकलेगा तो 45 एंगल होगा। तो then the velocity of light in the medium is, तो वेलोसिटी लाइट की कितनी होगी यही बताना। क्या होगा, लाइट की वेलोसिटी कितनी होगी ये हम लोग को क्या करनी है, बतानी है कि लाइट की वेलोसिटी क्या होगी, ठीक है। तो सबसे पहले कुछ नहीं दिया, क्रिटिकल एंगल 45 दे रखा और कुछ नहीं दिया, ठीक है। क्या दिया, क्रिटिकल। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, कुछ फार्मूले का यूज है। तो हम लोग जानते हैं, एक तो ये जानते हैं mu is equal to C by, यही जानते हैं mu equal C by V होता है, एक ये फार्मूला जानते हैं। दूसरा क्या कहते हैं, म्यू इज इक्वल टू हम लोग जानते हैं वन अपान साइन सी, ये क्रिटिकल एंगल का फार्मूला हो गया, यही ना। क्या हम लोग जानते हैं, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इक्वल टू क्या, speed of light in air या vacuum in speed of light in medium, ये हो गया। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, sine I upon sine R होता है। तो क्रिटिकल एंगल के लिए साइन 90 डिग्री और साइन सी क्या है, हमें क्रिटिकल एंगल की वैल्यू, यहाँ पर रिफ्रैक्शन कितना हो गया, 90 डिग्री हो गया, और इंसिडेंट जो होता है वो निकालना होता है। अब देखिएगा ये हम लोग का वैल्यू इससे कंपेयर हो जाएगा फर्स्ट, तो C upon B equal अगर हम बात करें तो वन अपान साइन सी आ जाएगा, कोई डाउट नहीं। और स्पीड ऑफ लाइट निकालनी है तो हम लोग को we equal की बात करें तो सी साइन सी हो जाएगा, ठीक है ना। तो v निकालना है, c की वैल्यू कितना है तो थ्री इंटू टेन पावर हम जानते हैं एट होता है, यही ना। और उसके बाद साइन सी, साइन कितना 45 है, 45 होता है अंडर रूट में थ्री बाई नहीं, साइन 45 की वैल्यू कितनी होती है तो वन अपान अंडर रूट में टू होता है। तो यही ऑप्शन अगर वन अपान अंडर रूट टू इंटू ये कितना हो गया, या तो ऐसे दिया होगा three into ten power eight क्या है मीटर पर सेकंड स्पीड है, तो इस तरीके से होगा। अब ऑप्शन हम लोग को देखना है, सबसे पहले कैसे करेंगे, देखिए म्यू की वैल्यू सी बाई बी होगी और म्यू की वैल्यू वन अपान कितना होगा साइन सी, क्योंकि हम लोग जानते हैं रिफ्रैक्शन क्या होगा 90 डिग्री हो गया तो क्रिटिकल एंगल बच गया, दोनों इक्वेट कर दीजिए और हम लोग को वेलोसिटी निकालेंगे, सी साइन सी आ गया, सी की वैल्यू स्पीड ऑफ लाइट है ये हो गई और साइन सी की वैल्यू साइन 45 है, वन अपान कितना होगा अंडर टू होगा साइन 45 वैल्यू, और थ्री इधर कर देंगे थ्री, ये हो गया ऑप्शन। अब ऑप्शन चेक कर लेते हैं कौन सा ऑप्शन हम लोग का सही वाला है, तो आइए हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं। तो ऑप्शन हमारा है ये आपका मिल गया, अ, सी ऑप्शन। तो हम लोग ने देखा कि हमारा सी वाला ऑप्शन जो है वो सही है, वो है C three upon under root two into ten power eight metre per second. तो ऑप्शन सी वाला हम लोग का करेक्ट है। और इसमें ऑप्शन क्या क्या दे रखा है, three into ten power eight metre per second, one point three by eight metre per second, three upon under two ten power eight metre per second, under two into ten power eight metre per second. तो आपने क्या देखा कि हम लोग ने ये देखा कि अगर स्पीड क्या होगा लाइट थ्री इंटू टेन पावर एट हो और क्रिटिकल एंगल हमारा कितना हो जो है 45 हो, कहाँ से मीडियम से एयर में, और हमारा जो इंटरनल एंगल दिया हो इंटरनल रिफ्लेक्शन का 90 डिग्री हो, तो हम लोग जानते हैं कि हमारा वेलोसिटी कितना आ गया, ये इतना आ गया, ठीक है ना। आप लोग ध्यान से देख लिए, कोई डाउट नहीं। सिंपल देखिए, सबसे पहले आपने देखा कि ऑप्टिक्स के जो क्वेश्चन आ रहे बहुत इंपॉर्टेंट है और इजीली हम लोग सॉल्व भी कर ले रहे, कोई दिक्कत भी नहीं। देखिए सीधे सीधे फॉर्मूला है, इसमें रखेंगे सॉल्व हो जाएगा। इसका मतलब ये हो कि अगर ऑप्टिक्स के क्वेश्चन आपको मिलते हैं तो आप इजीली नंबर गेन कर सकते हैं और बिना ही डाउट और लॉस के, ठीक है, टाइम नहीं लॉस होगा। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं अब। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्या है हम लोग का, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग रीड करते हैं। देखिए क्वेश्चन है हमारे पास अगला है, क्या है, the power of biconvex lens is ten dioptre. क्या दिया है, the power of biconvex lens is ten dioptre and radius of curvature of each surface is कितना है टेन सेंटीमीटर। मतलब पावर कितना है बाई कॉन्वेक्स लेंस का ten dioptre and radius of curvature of each surface कितना देखा ten centimetre. Then the refractive index of material of the lens is कितना होगा, तो जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बोला है वो कितना होगा, थ्री बाई टू होगा या फोर बाई थ्री होगा, नाइन बाई एट होगा या फाइव बाई थ्री होगा, यही हम लोग को बताना है। तो देखिएगा आप आसान, तो आपने क्वेश्चन देखा, तो आप लोग क्वेश्चन ध्यान से पढ़ लीजिए। क्या दिया, power of biconvex lens is कितना है, 10 dioptre and radius of curvature of each कितना दे रखा है, 10 centimetre, then refractive index find करना है, ठीक है। तो हम लोग को क्या दिया है, पावर दिया है। तो आइए देखिए, सबसे पहले देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आप लोग अगर ध्यान से करेंगे तो आप लोग एकदम आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि ऑप्टिक्स के जो क्वेश्चन होते हैं बहुत ही ईजी होते हैं। तो आप ऑप्टिक्स को कभी मत छोड़िएगा, आप ऑप्टिक्स को ध्यान से एक बार पढ़ लेंगे तो आपका आएगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा देखिए स्क्रीन पर देखिएगा। देखिए पावर कितना देखा है, 10 डायोप्टर पावर दे रखा है, ठीक है। और रेडियस ऑफ कर्वेचर दोनों का जो है इसकी वैल्यू कितनी है, तो 10 सेंटीमीटर है, और दूसरे वाले की वैल्यू कितनी है, माइनस टेन सेंटीमीटर। थोड़ा सा आपको समझिए, ये डायोप्टर में होता है तो ये मीटर में है, तो हम लोग को क्या होगा, टेन अपान हंड्रेड जो है मीटर में चेंज कर लेना है, तो वन अपान टेन मीटर हो गया, और इसकी value minus one upon ten metre हो गई, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। अब फार्मूला हम लोग को पता है कि one upon F equal to होता है mu one, mu minus one, one upon R one minus one upon R two, ये हो गया। और हम लोग जानते हैं one upon F equal to P होता है, पी भी लिख सकते हैं। तो पी की वैल्यू हमारी कितनी है, 10 डायोप्टर है, म्यू की वैल्यू नहीं पता, माइनस वन हो गया। अब ध्यान, वन अपान आर वन की वैल्यू जब हम यहाँ रखेंगे, अपान में अपान करेंगे तो ये 10 ऊपर चला गया, जब यहाँ रखेंगे तो ये भी प्लस ऊपर चला गया। तो अब कितना होगा, 10 इक्वल टू यहाँ कितना होगा, 20 और म्यू माइनस वन हो गया। 20 इसके नीचे लाएंगे तो टेन अपान ट्वेंटी इक्वल कितना होगा, म्यू माइनस वन। इसको इससे काट देंगे तो वन अपान टू आ जाएगा। तो म्यू माइनस वन इक्वल कितना हो गया, mu minus one equal to आ गया हमारा कितना, आ, देखिए इसको मैं बार बार इरेज कर दे रहा हूँ भूल के, तो कितना हो जाएगा वन अपान टू। तो म्यू की वैल्यू कितनी होगी, 1 इधर करेंगे one upon two plus one आएगा, तो म्यू की जो वैल्यू हो जाएगी थ्री बाई टू। तो ऑप्शन हम लोग को मिला लेना है, यहाँ पे हमको इतना छोड़ देना था, ठीक है। तो अगर हम नहीं दिख रहा नहीं तो हम अभी फिर से इरेज करके आपको बता दे रहे हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो एक बार मैं चेक कर लूँ कि कुछ लिखा है क्या वहाँ पे, बिल्कुल लिखा है, आर वन की वैल्यू लिखा है। मैं इसको देखिए बदल दे रहा हूँ कि आर वन की जो वैल्यू है ये इस सर्किल से बाहर क्या होगी, आर वन की वैल्यू मैं ऊपर लिख दे रहा हूँ। तो आर वन की वैल्यू आपकी है 10 सेंटीमीटर, इसको बदलेंगे तो कितना होगा टेन अपान हंड्रेड, और ये कट क्या आएगा वन अपान टेन सेंटीमीटर से ये किसमें आ गया, मीटर में आ गया। और हमने यहाँ पे सॉल्व किया वैल्यू फार्मूला रख के यहाँ पे, तो हम लोग देखें mu minus one equal to one upon two आया है, तो 1 को जब वन अपान टू की तरफ करेंगे तो प्लस में आ जाएगा one by two plus one, और सॉल्व करने पे हम लोग देख रहे हैं कि थ्री बाई टू आ गया। तो ऑप्शन कौन सा है देखिए, फर्स्ट ऑप्शन, यही ऑप्शन हमारा थ्री बाई टू है।
तो ऑप्शन की बात करते हैं तो ए की वैल्यू हमारे थ्री बाई टू हो गई। इसी ऑप्शन के साथ हम जाएंगे, हम लोग का आंसर सही हो जाएगा। वो भी क्या होगा, बिना टाइम लॉस के, क्योंकि इसमें देख रहे हैं हम लोग ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा है, बस आपको ध्यान से क्या है क्वेश्चन को रीड करना है मेरे साथ साथ, तो आपको दिक्कत नहीं, आप सभी क्वेश्चन आसानी से समझ सकते, कर सकते, ठीक है ना। तो आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अब आगे, ठीक।